Good morning students, welcome to Study Centre with Devrishi Bhardwaj. Today's topic is biomass. It's a part of conventional sources of energy. In this we will study about wood, charcoal, cow dung and biogas. तो स्टूडेंट्स आज हम बात करते हैं biomass के बारे में और इसमें हम जानेंगे improvements in the technology for using conventional sources of energy, कि हमने टेक्नोलॉजी में इम्प्रूव करके किस प्रकार से कन्वेंशनल सोर्सेज ऑफ एनर्जी को बेहतर बना सकते हैं, कैसे उनका हम यूज़ अच्छे ढंग से कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम जानते हैं biomass के बारे में। The dead parts of the plants and trees and the waste materials of animals and mans are called biomass. ठीक है, तो जो प्लांट्स होते हैं, ट्रीज होते हैं, इनका जो डेड पार्ट्स होते हैं जैसे पत्ते, इनकी छाल, ये इसके अलावा जो बेस्ट वेस्ट मटेरियल होते हैं एनिमल्स के या ह्यूमंस के, इन सभी को हम biomass कहते हैं। अब देखो, सबसे पहले हम बात करते हैं wood, लकड़ी की। तो ये भी एक biomass है, it's a biomass and used as a fuel for a long time, और इसका यूज़ हम बहुत लंबे समय से ईंधन के रूप में कर रहे हैं। ठीक है, अब लेकिन इसके कुछ डिसएडवांटेजेस हैं, तो उस डिसएडवांटेज को जानते हैं। जैसे कि सबसे बहुत अधिक धुआं देते हैं, जला हम उनको बर्न करते हैं तो धुआं प्रोड्यूस करते हैं, तो produces a lot of smoke on burning. इसके अलावा ये हीट भी कम प्रोड्यूस करते हैं, कैलोरीफिक वैल्यू इनकी कम होती है, तो do not produce much heat. Thus by improvement in the technology we can improve the efficiency of traditional sources of energy. तो हम टेक्नोलॉ हम क्या करेंगे, टेक्नोलॉजी का यूज़ करेंगे कि इनकी इफिशियंसी को, इन एनर्जी सोर्सेज को कैसे बेहतर बनाया जा सकता है। तो जैसे for example wood can be converted into much better fuel called charcoal. तो हम क्या कर सकते हैं, जो लकड़ी है उसको कन्वर्ट कर सकते हैं charcoal में, जो अच्छा फ्यूल माना जाता है, wood से अच्छा माना जाता है, लकड़ी से अच्छा होता है charcoal. क्या करेंगे, charcoal, अब charcoal को जानते हैं कैसे बनता है। When wood is burn in a limited supply of air, then water and other volatile materials get removed and charcoal is formed. जब हम लकड़ी को बर्न करते हैं, जलाते हैं, लेकिन लिमिटेड सप्लाई ऑफ एयर, जो एयर होती है उसकी सप्लाई लिमिटेड करते हैं, उसको ज़्यादा नहीं, एयर कम रखते हैं, तो क्या होता है उस उससे क्या होगा, जो वाटर है और उसमें अदर वोलेटाइल मटेरियल्स हैं वो सब क्या हो जाएंगे, रिमूव हो जाएंगे, अलग हट जाएंगे, हट जाएंगे उससे, और क्या रह जाएगा, charcoal, charcoal रह जाएगा, मतलब charcoal फॉर्म हो जाएगा। ठीक है, तो देखो कैसे दिखाया मैंने, नीचे wood, और wood को क्या करना है, बर्न करना है लिमिटेड सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन पर, और एयर का मतलब ऑक्सीजन से ही है, ऑक्सीजन को हमको कम रखना है, लिमिटेड रखना है, तो उससे charcoal फॉर्म हो जाएगा।
अब बात करते हैं जैसे charcoal क्या है, charcoal is better fuel than wood. ये मैंने बताया कि charcoal अच्छा होता है फ्यूल wood के कंपेयर में, because it has high calorific value than wood. Calorific value ज़्यादा है wood से, and do not produce smoke while burning. Smoke भी नहीं प्रोड्यूस करता ये, या कम स्मोक प्रोड्यूस करता है जब हम इसको बर्न करते हैं। It is compact fuel, easy to handle and convenient to use. इसको हम, ये कॉम्पैक्ट फ्यूल है, इसको हम कम जगह घेरता है wood लकड़ी की तुलना में, एंड आसानी से हम इसको हैंडल कर सकते हैं और इधर से उधर एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाने में भी आसानी होती है और इसको यूज़ करना भी आसान रहता है। तो ये है charcoal. अब जानते हैं cow dung के बारे में। cow dung मतलब जो गोबर होता है गाँव का, का, गाय का। इसके अलावा जो बफेलो डंग, ये सब हम इनकी बात कर रहे हैं। तो it's a biomass but it's not good to burn, ये बर्न है, ठीक है, सही कर लेना। Cow dung directly as fuel because produce lot of smoke. देखो ये क्या होता है, ये एक अच्छा फ्यूल नहीं है क्योंकि जलाने पर क्या करता है, ये स्मोक प्रोड्यूस करता है बहुत अधिक, ठीक है, और ये पूरी तरीके से बर्न भी नहीं होता है, इसमें काफ़ी अधिक जो राख होती है वो बचती है। तो cow dung does not burn completely, produce lot of ash as residue, और इसको हम बर्न करते हैं तो काफ़ी अधिक मात्रा में एश राख बचती है। इसके अलावा इसकी जो कैलोरीफिक वैल्यू वो लो है, low calorific value, and by making biogas from cow dung we get a smokeless fuel. अब हम इसको बेहतर बनाने के लिए क्या कर सकते हैं, इससे हम biogas बना सकते हैं। Biogas या बोल सकते हैं इसको हम gobar gas भी आपने नाम सुना होगा, तो वो हम इससे फॉर्म कर सकते हैं। तो हम टेक्नोलॉजी का यूज़ करके इसको भी बेहतर बना सकते हैं, ठीक है। तो cow dung से क्या बन, बनाने की कोशिश करेंगे हम, biogas या कहें gobar gas, ठीक है, जिसमें कि स्मोक, धुआं नहीं रहता है, कम से कम धुआं, मतलब जो वेस्ट चीज़ें होती हैं वो उनको हम अलग इस तरीके से रिमूव कर देंगे biogas में कि वो अलग रह जाएंगी और biogas बनेगी जो एक अच्छा फ्यूल माना जाता है। तो जानते हैं अब biogas के बारे में। तो biogas हम कैसे बनाएंगे? It is produced in a biogas plant. इसके लिए हमको biogas प्लांट की आवश्यकता होगी। Anaerobic micro organism decomposes the complex compound of the cow dung. देखो सबसे पहले एनारोबिक को समझो। एनारोबिक का मतलब क्या है? ये एक रेस्पिरेशन होता है, मतलब ऐसा रेस्पिरेशन जिसमें ऑक्सीजन नहीं होती, ठीक है। तो हमको क्या करना है, जो बायो ये जितने भी थे cow dung है या biomass जो भी है, उसको हमको ऐसी जगह रखना है जहाँ पर ऑक्सीजन ना पहुँचे, जहाँ पर ऑक्सीजन ना हो। इसके अलावा एक काम और करना है कि वहाँ पर सनलाइट भी ना पहुँचे, ठीक है। तो हमको ऐसा ही करना है एनारोबिक माइक्रो, उससे क्या हुआ, anaerobic micro organism decompose the complex compound of cow dung. तो जो ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म होंगे, ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो एनारोबिक कंडीशंस में, जहाँ पर मतलब ऑक्सीजन की कमी है, ऑक्सीजन नहीं है, उस कंडीशन में वो क्या करेंगे, डिकम्पोज करना स्टार्ट कर देंगे cow dung को एंड प्लस वाटर स्लरी। और इसमें हमको क्या करना है, वाटर को भी मिक्स करके डालना है। जो cow dung है उसमें वाटर मिक्स करना है और उसको हमको ऐसी जगह पहुंचाना है जहाँ पर ऑक्सीजन ना हो और सनलाइट ना हो। तो उससे क्या होगा, वो उसको जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, एनारोबिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, वो उसको डिकम्पोज करना स्टार्ट कर देंगे। It takes few days for the decomposition, इसमें कुछ दिन लग जाएंगे process and generate gases like methane. और कौन कौन सी गैसेस, जैसे मेथेन बनेगी, सी ओ टू बनेगी, हाइड्रोजन एंड हाइड्रोजन सल्फाइड, ये सारी गैसेस बनना स्टार्ट हो जाएंगी। Biogas is stored in the gas tank above the digester from which they are drawn through pipes for use. ये क्या होगा, जो गैस बनेगी जहाँ पर हमने इनको नीचे कलेक्ट किया हुआ है, अर्थ में नीचे को हमने गड्ढा खोद के इनको कलेक्ट किया है, ये cow dung को और वाटर को, और वहाँ पर सनलाइट भी नहीं है और ऑक्सीजन भी नहीं है, तो वहाँ पर क्या कुछ दिनों में गैस बनना स्टार्ट हो जाएगी और वो गैस उसी के ऊपर, गैस तो हल्की होती है तो ऊपर की तरफ उठना स्टार्ट हो जाएगी, तो उसको हम पाइप के थ्रू बाहर निकालेंगे। ठीक है, जैसे मैं इसका एग्जाम्पल डायग्राम में दिखाता हूँ। देखो हमने यहाँ पर एक ये गड्ढा खोदा हुआ है, इसमें यहाँ से हम एंटर कर रहे हैं cow dung को और वाटर के मिक्सचर को, स्लरी को। ठीक है, यहाँ से एंटर कर रहे हैं, इसमें यहाँ पर इकट्ठा होता जाएगा। इसके अलावा इसमें वाटर भी है और cow dung भी है और ऐसे ही Biomass के पार्ट्स हैं। अब देखो कुछ दिनों में यहाँ पर एनारोबिक रेस्पिरेशन, एनारोबिक कंडीशंस में माइक्रो ऑर्गेनिज्म होंगे, वो रिएक्शन करेंगे, डिकम्पोज करेंगे इसको और ऊपर की तरफ गैस उठना स्टार्ट हो जाएगी। अब यहाँ पर गैस इकट्ठा हो चुकी है, इसमें मेथेन है, इसके अलावा कार्बन डाइऑक्साइड है, हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन सल्फाइड है, ये सारी इसमें गैसेस हैं। अब ये यहाँ पर इकट्ठा हो जाएंगे। अब गैस क्या होगी, यहाँ पर फिल हो जाएगी। अब इसको हम पाइप्स के थ्रू बाहर निकालेंगे। देखो ऊपर पाइप लगी हुई है, गैस आउटलेट, ठीक है, तो यहाँ पर हम इसको पाइप के थ्रू बाहर निकाल लेंगे। इसके अलावा जब ये इसमें से गैस बना लें, बन चुकी होगी, इसको हम यूज़ कर ले चुके होंगे, तो इसके अलावा जो ये वेस्ट मटेरियल बचेगा इसका हम मैन्योर में खाद के रूप में भी हम इसका यूज़ कर सकते हैं। ये अच्छा एक मैन्योर माना जाता है, तो इसका हम यूज़ करके इसको हम बाहर निकाल लेते हैं यहाँ से। तो ये समझ में आ गया और इसके एडवांटेजेस को जानते हैं। तो एडवांटेज समझ में आ चुकी होंगी कि इसमें हम गैस बना रहे हैं जो कि स्मोकलेस है, धुआं नहीं है, और इसके बाद जो मैन्योर बचता है वो भी अच्छा यूज, उसको भी यूज़ कर सकते हैं हम। तो it's an excellent fuel as a it contains up to 75% methane. इसमें सबसे अधिक कौन सी गैस है? मेथेन, 75% मेथेन है। लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखना है, ये जो मेथेन होती है ये जहरीली गैस मानी जाती है, तो हम इस में जो ईंधन है इस, इससे जो हम बर्न करेंगे, जो जलाएंगे, रसोई में यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इस पर सीधी रोटी नहीं सेकेंगे। जैसे हम कुकर में रख के कोई चीज़ पका सकते हैं तो अच्छा है, लेकिन सीधी रोटी ना सेकें इस पर।
ठीक है। It burns without smoke, और ये बिना स्मोक, बिना धुएँ के जलती है, तो अच्छी बात है। और leave no residue like ash in wood and coal burning, और इसमें कोई भी ऐसी चीज़ें जैसे, अ, राख या कोल बर्निंग के बाद जो बचती हैं, लकड़ी बचती है, इस तरह की कुछ भी नहीं बचता है। तो ये काफ़ी अच्छी गैस, काफ़ी अच्छा एक फ्यूल माना जाता है, अच्छा ईंधन है ये। और इसके अलावा heating capacity is high, it is also used for lighting. Slurry left behind is used as excellent manure rich in nitrogen and phosphorus. इसके बाद जो स्लरी यानी जो मिक्सचर बचता है गोबर का, अ, जो cow dung है उसका और वाटर का, वो एक अच्छा मैन्योर, अच्छा एक खाद माना जाता है, जिसका हम which rich in nitrogen and phosphorus, जिसमें नाइट्रोजन एंड फास्फोरस अच्छ-, अच्छी मात्रा में होता है, तो इसका हम यूज़ कर सकते हैं एज ए मैन्योर, और प्लांट्स में, खेतों में हम इसको डाल सकते हैं। Safe and efficient method of waste disposal, ये अच्छा तरीका है इस जो भी वेस्ट मटेरियल्स होते हैं, वेस्ट बायो, biomass है, उसको यूज़ करने का। तो ये समझ में आ गया होगा। Thank you.